Hlw friends, तो जो chapter 5 देख रहे हैं पृष्ठ रसायन सरफेस chemistry class 12 का, ठीक है, तो उसका आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है कोलाइडी विलयन Colloidalsolution, ठीक है। तो उसको बहुत ज़्यादा आसानी से हम देखने वाले हैं, पूरी इसकी एक एक थ्योरी, कैसे इसके गुण होते हैं, कहाँ से मैं पर्चमेंट झिल्ली से नहीं निकलता, ये सब कुछ बहुत आसानी देखेंगे और विद एग्जाम्पल इसमें परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था को भी बहुत आसानी से समझेंगे, ठीक है। तो सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि ये वीडियो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कोलाइडी विलयन के बारे में, ठीक है। तो कोलाइडी विलयन को इंग्लिश में कहते हैं Colloidalsolution, ठीक है। अब इसकी थोड़ा परिभाषा पढ़ लेते हैं। कह रहा है माध्यम में विसरित पदार्थ, ठीक है, तो इस इतनी बात आप हटा दो, ठीक है। माध्यम में विसरित पदार्थ को बाद में देखना, पहले देखो कणों का साइज 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम की रेंज में होने पर निकाय कोलाइडी विलयन कहलाता है। तो आपको एक बात सीधा सीधा याद रखना है कि जिसमें, जिस विलयन में कोलाइडी कणों का आकार मतलब जो होता है वो कणों का आकार कितना होता है, 20 एंगस्ट्रॉम से कितना, पचास, सॉरी, पचास एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक, 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक जिन कणों का साइज होता है वो क्या उनसे कोलाइडी विलयन कहलाते हैं। इसके पहले वाले वीडियो में हम देख चुके हैं कि जिनका आकार 50 एंगस्ट्रॉम से कम होगा वो आपके विलयन मतलब ट्रू सॉल्यूशन कहलाएंगे, और जिसमें 2000 एंगस्ट्रॉम से ज़्यादा होगा वो कौन से निलंबन कहलाएंगे, ठीक है। तो उसमें हमने कोलाइडी विलयन और वास्तविक विलयन और निलंबन में अंतर देखा था, ठीक है। तो इसमें केवल कोलाइडी विलयन के बारे में आप समझो कि जिन कणों का आकार 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक होगा वो आपके कोलाइडी विलयन कहलाएंगे, Colloidalsolution कहलाएंगे, ठीक है। तो देखो क्या कह रहा है, माध्यम में विसरित पदार्थ, ये आपको अलग से जोड़ना पड़ेगा कि माध्यम में कोई पदार्थ हो उसके कणों का साइज अगर 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक है कि रेंज क्या है, तो निकाय आपका सीधा सीधा कोलाइडी विलयन कहलाएगा। मतलब एक विलयन है आपका, ठीक है, जिसमें कणों का साइज क्या होगा, 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक के कण हो सकते हैं, ठीक है, इनके बीच के हो सकते हैं, न इससे ज़्यादा न इससे कम, ठीक है। तो इनके कणों का आकार जो होगा वो कितना होगा, 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक। तो ये बात हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कोलाइडी कण जो होते हैं अगर हम इनको माइक्रोस्कोप से देखें तो हम इन्हें नहीं देख सकते। कोलाइडी कण माइक्रोस्कोप से नहीं दिखते क्योंकि भैया बहुत छोटे-छोटे होते हैं और फिल्टर पेपर से निकल जाते हैं, क्योंकि छोटे होते हैं इसलिए क्या होते हैं, फिल्टर पेपर से बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। फिल्टर पेपर पत्र से क्या होता है, ये छोटे-छोटे होते हैं इसलिए यहाँ पर से बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो ये इनको हम माइक्रोस्कोप से नहीं देख सकते और फिल्टर पेपर से ये निकल जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कोलाइडी कण पर्चमेंट झिल्ली से नहीं निकल पाते, मतलब कि ये फिल्टर पेपर से तो निकल जाते हैं लेकिन पर्चमेंट झिल्ली जो होती है उससे नहीं निकल पाते, ठीक है। कोलाइडी कण जो होते हैं धनावेशित, ठीक है, कोलाइडी कण धनावेशित या ऋणावेशित दोनों हो सकते हैं। मतलब कोलाइडी कणों का जो चिन्ह हो सकता है पॉजिटिव या निगेटिव दोनों हो सकता है, ठीक है। तो मतलब ये नहीं कि धनावेशित ही होगा ऋणावेशित ही होगा, तो आप आवेश भी देख सकते हो। कोलाइडी कणों का आवेश धनावेशित या ऋणावेशित हो सकता है, ठीक है। और इसका विलयन जो होता है विषमांगी होता है, मतलब जो कोलाइडी विलयन होता है ये कैसा होता है, विषमांगी होता है। ये बात थी Colloidalsolution की। आज थोड़ा देख लेते हैं परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम क्या होता है।
तो अब बात करते हैं भैया परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम। पहले बात सुनो ये है क्या। तो आपका मान लो कोई कोलाइडी विलयन है तो उसमें दो अवस्थाएं होती हैं, ये दोनों अवस्थाएं हैं, परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षेपण माध्यम, ठीक है। इसको समझने से पहले आप क्या करो, तो देखो जैसे कोई विलयन है, अगर आपने अभी तक मान लो कोलाइडी विलयन की बात छोड़ो, केवल अभी जैसे विलयन वाला चैप्टर हमने दूसरा पढ़ा था, तो आपको पता है विलयन में क्या कौन कौन से लोग होते हैं, दो लोग होते हैं, विलायक और क्या होता है विलेय, ठीक है। दो लोग होते हैं, विलायक और विलेय। जो पदार्थ में ज़्यादा होता है वो विलायक कहलाता है, जो कम होता है वो विलेय कहलाता है। तो बस वही चीज़ है कि कोलाइडी विलयन में जो ज़्यादा वो आपका परिक्षेपण माध्यम, जो कम वो परिक्षिप्त प्रावस्था। बस अब एग्जाम्पल से समझते हैं तो थोड़ा सही से समझ में आए, ठीक है। तो हमने लिया है कोलाइडी विलयन जिसमें हमने मिलाया जल और एफ ई ओ एच का होल थ्राइज, ठीक है, फेरिक हाइड्रोक्साइड। तो देख सकते हो एफ ई ओ एच का होल थ्राइज मिला लिया हमने। तो ये जो एफ ई ओ एच का होल थ्राइज आपको दिख रहा है, इसके कणों का साइज जो होता है वो कोलाइडी आकार का होता है, इसीलिए कोलाइडी विलयन बनाता है। कोलाइडी आकार का मतलब कैसे, आपका 20 एंगस्ट्रॉम से, ओ सॉरी 20 बार बार आ रहा है, 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक आपका कोलाइडी कणों का साइज होता है, ठीक है। 50 एंगस्ट्रॉम से 2000 एंगस्ट्रॉम तक आपका कोलाइडी कणों का साइज होता है, इसी और यही आपके फेरिक हाइड्रोक्साइड के कणों का साइज होता है। इसे क्या करते हैं, कोलाइडी विलयन बनाते हैं, जिसमें आपका जल जो होता है परिक्षेपण माध्यम होता है और आपका फेरिक हाइड्रोक्साइड जो होता है परिक्षिप्त प्रावस्था होता है। क्यों ऐसा होता है, अब बात कर लेते हैं क्यों ऐसा होता है। क्योंकि भैया आपको पता है, जैसे आपको विलयन का एग्जाम्पल दिया गया कि विलायक जो ज़्यादा होगा वो आपका परिक्षेपण माध्यम, जो कम होगा वो विलेय, ठीक है, परिक्षिप्त प्रावस्था। उसी प्रकार इसमें जल आपका परिक्षेपण माध्यम कहलाता है और फेरिक हाइड्रोक्साइड आपका परिक्षिप्त प्रावस्था कहलाता है, ठीक है। एफ ई ओ एच का होल थ्राइज जो है ये आपका परिक्षिप्त प्रावस्था कहलाता है और एच टू ओ जो है ये परिक्षेपण माध्यम कहलाता है, ठीक है। तो एकदम सीधी सी बात है, ठीक है। तो ये हो गया आपका परिक्षिप्त प्रावस्था और ये हो गया आपका क्या, परिक्षेपण माध्यम, ठीक है। तो एकदम आसान है, जैसे विलयन में विलायक और विलेय होते हैं, वैसे ही कोलाइडी विलयन में परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रावस्था होते हैं। परिक्षेपण माध्यम देखा एच टू हो गया, परिक्षिप्त प्रावस्था एफ ई ओ एच का होल थ्राइज हो गया। तो ये बात थी परिक्षिप्त प्रावस्था, परिक्षेपण माध्यम और कोलाइडी विलयन की। तो देख सकते हो आप कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक था, बहुत ज़्यादा आसानी से हम इसे समझ चुके हैं। तो भाई अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.